दोस्तों, आज हम बनाना सीखेंगे आलू परवल की भुजिया की रेसिपी बहुत ही सिंपल तरीके से, जिसके लिए हमने लिया है 250 ग्राम के जितना ये परवल, जिसे लंबे लंबे ऐसे कट कर लेने हैं, और दो कच्चे आलू जिसे लंबाई में आपको कट कर लेना है छीलने के बाद। ये सारी चीज़ें अच्छे से साफ़ करने के बाद ऐसे लेंथ वाइज कट कर ली गई हैं। दो प्याज, थोड़े से लहसुन और दो हरी मिर्ची। अब एक कढ़ाई में या फिर पैन में आपको थोड़ा सा सरसों का तेल या फिर जो भी तेल आपको खाने में पसंद है आप वो कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। दो चम्मच के जितना ये लेना है। फिर इसके बाद जब तेल गर्म हो जाए, इसके बाद इसमें हम डालेंगे ज़ीरे का तड़का। तो आधा छोटा चम्मच के जितना मैंने यहाँ पे ज़ीरा लेके रखा है, इसे हम तड़के में डाल देंगे। इसे कोई भी बना सकता है, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। अब डालेंगे लहसुन। लहसुन थोड़ा सा ब्राउन होने तक हम वेट करेंगे, फिर उसके बाद इसमें हम बाकी की चीज़ें डालेंगे। ये सब्ज़ी जितनी सिंपल है खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी होती है। मसालों के नाम पे हम बहुत ही कम चीज़ें डालेंगे, जैसा कि आप देखोगे सिर्फ हम हल्दी और लाल मिर्च डालेंगे, उसके अलावा और कोई मसाले नहीं यूज़ करने वाले हैं, तो कोई भी बना सकता है। अब डाल देंगे दो स्लाइस किए हुए प्याज, इसे हल्का सा भूनेंगे। प्याज को भी आपको ऐसे ही लंबाई में कट करना है। ये सब्ज़ी पराठे के साथ ब्रेकफास्ट में बहुत ही अमेजिंग लगती है, कभी ट्राई करिएगा। अब इसमें हम डाल देंगे परवल, और परवल डालने के बाद थोड़ा सा आपको भून लेना है। अगर आपके परवल में बीज थोड़े से ज़्यादा हार्ड हों, कभी-कभी होता है कि परवल के अंदर के बीज पक जाते हैं, तो उसे हटा दें। और परवल का जो ऊपर की स्किन है बिल्कुल हल्के से मैंने चाकू से स्क्रैच किया था, एकदम कम्प्लीटली निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि खाने में वो अच्छा लगता है। थोड़ी देर तक भूनने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे आलू जो हमने स्लाइस करके रखे हैं। एक से दो मिनट इसे प्याज के साथ इस तरीके से भून लें मीडियम हाई फ्लेम पे। फिर इसके बाद इसमें डाल दें आलू। तो यहाँ पे मैंने कच्चे आलू का इस्तेमाल किया है, ये रेसिपी कच्चे आलू के साथ ही अच्छी लगती है। इसे भी हम भून लेंगे। शादी वाले आलू परवल की रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, जैसे यूपी में शादियों में मिलता है मसाले वाले आलू परवल की रेसिपी। अगर आपको वो रेसिपी देखनी है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए आप ये रेसिपी देखें क्योंकि ये बहुत ही सिंपल होम स्टाइल और healthy recipe है। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक डाल दें स्वाद अनुसार। बस ये तीन चीज़ें मैंने डाली हैं, इसके अलावा और कुछ भी नहीं डाला है। वापस से अच्छे से मिक्स करेंगे और आँच को अब कर देंगे हम, गैस की फ्लेम को कर देंगे एकदम धीमा, क्योंकि सूखी सब्ज़ी है, हम अलग से पानी वगैरह कुछ भी नहीं ऐड कर रहे हैं, अपने ही जूसेस में ये पकेगी। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद धीमी आंच पे हम ढक के छोड़ देंगे करीबन पाँच मिनट के लिए। तो पहले तो अच्छे से मिक्स कर लें।
तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि मैंने हरी मिर्ची भी दो डाली थी तो लाल मिर्च पाउडर मैंने कम ही डाला है। मैंने एक्चुअली कश्मीरी मिर्च पाउडर डाला है, लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा तीखा होता है तो कश्मीरी मिर्च जस्ट कलर के लिए डाला है। इसे ढक के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद आपको वापस से चलाना है। अगर आप लंबे टाइम के लिए ढक के छोड़ दोगे तो मे बी कभी कभी होता है सब्ज़ी नीचे से लग जाती है, तो पाँच पाँच मिनट पे आपको उसको चला लेना है। दो से तीन बारी मैं आपको पूरा का पूरा प्रोसेस इसी वीडियो में दिखा रही हूँ। तो पाँच मिनट बाद इसे अच्छे से हिला लें, चला लें, फिर उसके बाद वापस से ढक दें दूसरे ती, दो से तीन मिनट के लिए। वापस से आपको खोल के चेक कर लेना है। तो इस तरीके से जो आपके आलू और परवल हैं वो अच्छे से पक जाएंगे। आप चाहे तो करछी से आलू को दबा के चेक भी कर सकते हैं कि वो अच्छे से पके हैं या नहीं पके हैं, क्योंकि हमने लंबाई में और पतला काटा है तो बड़े आराम से अभी तक तो पक चुके हैं, लेकिन हम इसे थोड़ा सा और पकाएंगे। इसे फैला दें वापस से और वापस से इसे एक से दो मिनट के लिए। अब फ्लेम को आप थोड़ा सा हाई कर सकते हैं जब सब्ज़ी एकदम अच्छे से होने वाली हो, क्योंकि जो परवल होते हैं थोड़े से कुरकुरे से अच्छे लगते हैं। तो लास्ट में मैंने इसको थोड़ा सा क्रिस्पी किया था। अब हमारी सब्ज़ी कम्प्लीटली हो चुकी है। खोलने के बाद एक मिनट के लिए वापस से हाई फ्लेम कर दें और इसे चला लें। तो सब्ज़ी बिल्कुल हो चुकी है। मुझे ये सब्ज़ी इसी तरीके से अच्छी लगती है। आप एक बार इस तरीके से आलू परवल की भुजिया बना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी, I am sure. आप बनाने के बाद आपको कैसी लगी मुझे यहाँ पे आके बताना ना भूलें। साथ ही में अगर आप चैनल पे नए हैं इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ के लिए चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। SUBSCRIBE बटन के बगल में जो बेल आइकन होगा उसे भी आज से दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियोस अपलोड करूँ उनके नोटिफिकेशंस आपसे मिस नहीं हों। तो दोस्तों अगर आज की रेसिपी पसंद आई हो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।